आंक, फिरोजबाद से लेके सिर्सागर अच खाना क्षेत्र में देर रात रिष्टेदारी से लोट रहे बाइक सवार मा बेटे को अग्यात वाहन ने टकर माच दी जिससे महिला की तो मौत हो गई जबकि उसका बेटा गंफीर रूप से घायल हो गया अडाओंफ पुलिस चौकीक शेत्र अंकर गदिक वाइक सवार मा बेटे को अग्यात वाहन ने रौन दिया जिसमें मा बेटे गंफीर रूप से घायल हो गये मौके पर पहुंचे लोगों के मदद से पुलिस ने अंबुलिंस द्वारा घायलों को इलाज के लिए दिला सेंग चिकित साले भिजबा दिया जहां पर महिला को डॉक्टर ने परिक्षन के बाद में तो घोशित कर दिया हादसे की जानकारी होते ही गुष्का के परिजन अस्पतान पहुंच गए और गंफीर रूप से घायल बेटे को उपचार के लिए अपने मिजी वाहन से फिरोजा ब बाद ले गए सिरसा गनज के गाउं पिर्ष्रा निवासी गंबी रभू माराम बेटी के साथ बाइक सिमाइन कुरिसे घर लोट रहे थे तभी चौकी क्षेत्र अंतर गतित गति से आ रहे है एक अज्यात बाहन में बाइट में टकर माच बी जिस से दोनों माबेटे गंबी के रूप से घाय माबेचों को उप्चार के लिए आस्पतार भेज दिया पर करफ देगे जाई रहा है कि अ यह राग विंद्र राग विंद्र, तो फ्सक्राद ना दिर मैंपूरी से आ रहे तो कोई अग्यात बहान आए एक्सेंद करे गया तो तो नमर ऑम्बलेंस को नेकर आ कि हो आखे तो अच्पीडल में बढ़ती कर दिया हमें यह को आई तो यह अराओं चेत्र में पहीन का एक्सिडेक्ट हुआ यह मोटरफाइगल पर थे हमारे पास एक्सवाट आपूलेंस लेकर आई है उनमें जो महिला है वो ब्रॉड डेट पाई गही है और जो उनका पुत्र है उसका हम इलाज कर रहे हैं वो अनकॉंशियस है मैंने इलाज दे किया उसके बाद इलाज काल ट्रैफर करूंगा